नमस्कार दोस्तों, मैं आपका नवनीत आपके अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। तो बहुत ही स्टूडेंट्स की डिमांड थी, क्या है कि दिसंबर आने वाला है तो फर्स्ट सेमेस्टर के एग्ज़ाम जल्दी ही आपकी यूनिवर्सिटी आपको करा देगी। तो क्या है, बहुत से स्टूडेंट इस बात में चिंतित हैं कि हम किस तरीके से पढ़ाई करें फर्स्ट सेमेस्टर की, किस तरीके से हम, क्योंकि कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं उन्होंने एडमिशन ले लिया था, अभी से जस्ट एक या दो महीने पहले एडमिशन ख़त्म हुए थे, ठीक है। तो उनको चिंता है कि एक ही मंथ में कैसे हम सिलेबस अपना कंप्लीट करें। तो इस वीडियो में हम पूरा बताएंगे कि किस तरीके से तुम्हें पढ़ना है और किस तरीके से आपको कंप्लीट करना है। आपको घबराना नहीं है, आपके पास एक मंथ टोटल बचा हुआ है, तो आराम से आप पढ़ना, आराम से आप एग्ज़ाम देना, कोई चिंता की बात नहीं है, ठीक है ना। इसलिए हमने लिखा है स्पेशल दिसंबर एग्ज़ाम, क्योंकि ये मंथ चल रहा है हमारा नवंबर एग्ज़ाम का। तो जो फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट है, थर्ड जो भी बीएड के स्टूडेंट है, एमएससी के स्टूडेंट हैं, बीएससी कोई भी आप ले सकते हो। इसमें हमने हाईलाइट नहीं किया है कि ओनली एमएससी स्टूडेंट, तो आप अपने तरीके से भी ले सकते हो। तो ठीक है, तो कम समय में सिलेबस कैसे पूरा करें। देखिए, यूनिवर्सिटी, हर यूनिवर्सिटी आपको सिलेबस तो आपको प्रोवाइड कराती है कि आपको किस तरीके से पढ़ना है, तो आपको सिलेबस के अकॉर्डिंग तो पढ़ना ही पड़ेगा, ठीक है ना। तो इस वीडियो में हम पूरा विस्तार से बताएंगे कि किस तरीके से आपको कंटिन्यू पढ़ाई करना है। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर अभी तक नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और अभी तक आपने हमारा telegram chanel join नहीं किया है तो प्लीज़ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए और वहां से हमारा telegram chanel join कीजिए, या फिर नहीं जाते हो तो टेलीग्राम पर जाकर NB creator MSc mathematics नाम से सर्च कीजिए और हमारा लोगो जैसा दिखेगा तो वहाँ से आप इसको ज्वाइन कर लीजिए, जिससे हम आपको वहाँ से सारा अपडेट, notes की पीडीएफ सारा हम आपको वहीं पर प्रोवाइड कराते हैं, ठीक है ना। तो सबसे पहले हम इसमें हाईलाइट हमने किया है कि notes के साथ तैयारी करें अकॉर्डिंग सिलेबस। हमारा फर्स्ट पॉइंट यही है, ठीक है ना। हमें क्या है कि देखिए, अब हमारा क्या है, मेन चीज़ है कि हमारे पास अभी चल रहा है हमारा है नवंबर, नवंबर, ठीक है, और हमारा दिसंबर में एग्ज़ाम है, तो हमारे पास ओनली एक मंथ लेफ्ट है। अब हमें ये चिंता की विषय है कि हम किस तरीके से इनको कवर करें, ठीक है ना। तो आप अगर आप यहाँ पर notes बनाने के लिए खुद बैठ सकते हो तो ये क्या है, इम्पॉसिबल है, आप यहाँ पर खुद notes नहीं बना सकते हो, ठीक है ना। या तो आप शॉर्ट शॉर्ट तरीके से बुक से पढ़ सकते हो या आप किसी से notes को परचेस कर सकते हो। अगर आप हमारे notes परचेस करना चाहते हो जिसकी वीडियो बनाई गई है, आप वो भी देख सकते हो या आप अपने हमसे ले सकते हो। ज़्यादा कॉस्ट नहीं, छोटा छोटा सा कॉस्ट रखा है हमने notes का, आप हमसे परचेस कर सकते हो। हम बताएंगे किस तरीके से। और जो notes दिया गया है उस notes में जो जैसे कि आपको फर्स्ट सेमेस्टर है तो फर्स्ट सेमेस्टर में पाँच यूनिट रहती हैं, ठीक है ना, पाँच यूनिट, और पाँच यूनिट में छोटा छोटा सा आपको सिलेबस में प्रोवाइड किया जाता है, ठीक है ना, कि इस ये फर्स्ट यूनिट में ये पढ़ना है, सेकंड में ये पढ़ना है, थर्ड में ये पढ़ना है, फोर्थ में ये पढ़ना है, फिफ्थ में ये पढ़ना है, ठीक है। तो ये आपको यूनिट बाय यूनिट के तरीके से आपको कवर करना है। तो हमने पहला पॉइंट हमने यहाँ पर क्लियर कर दिया है कि आपको notes के अकॉर्डिंग पढ़ना है, notes के तरीके से पढ़ना है अकॉर्डिंग टू सिलेबस। अब हमारा सेकंड है कि महत्वपूर्ण प्रश्नों पर ज़्यादा ध्यान दें। वो आपको सबको पता होगा कि आप यहाँ तक आप पहुँच चुके हो कि आपको देखिए महत्वपूर्ण प्रश्नों पर ज़्यादा ध्यान देना है। ये आप अच्छे से जानते हो कि जो महत्वपूर्ण प्रश्न होते हैं उन वो परीक्षा में अधिकतर ज़्यादा पूछे जाते हैं, ठीक है ना, इनका बार बार रिपीटेशन होता रहता है। ये आप कैसे पता लगाओगे कि हमारे महत्वपूर्ण, जैसे आप बुक से पढ़ते हो तो उसमें लिखा रहता है सन 2011 में पूछा गया, 2013 में, 2015 में, तो जो ज़्यादा सन में रिपीट है उसको हमें ज़्यादा यहाँ पर हल करना है, क्योंकि आपके पास ज़्यादा टाइम तो बचा नहीं है, ठीक है ना। कम टाइम में क्या है कि जितना हो सके आप महत्वपूर्ण प्रश्नों को हल कीजिए, महत्वपूर्ण प्रश्नों को ज़्यादा से ज़्यादा पढ़िए। अब थर्ड पॉइंट आता है यहाँ पर गत पाँच वर्षों के पेपर को हल कीजिए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट और महत्वपूर्ण पॉइंट ये हमने यहाँ पर रखा है, जो कि एक महीने के तरीके पर आपको गारंटी से मैं मैं कह सकता हूँ कि आप अगर आप पाँच अब आपने पिछले पाँच साल के पेपर को हल कर लिया है या पिछले पाँच साल के पेपर को आपने पढ़ लिया है तो आप आसानी से पास लायक मार्क्स ला सकते हो या 80 परसेंट मार्क्स ला सकते हो, ठीक है ना। क्योंकि जो पेपर बनाए जाते हैं वो पिछले साल के पेपर को देखते ही बनाए जाते हैं, क्योंकि जो प्रोफेसर लोग रहते हैं ना वो फेमस ही क्वेश्चन प्रोवाइड कराते रहते हैं। जितना जितने फेमस क्वेश्चन रहेंगे बार बार रिपीट होते रहेंगे, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा क्या करना है आपको, जो पिछले पाँच साल के पेपर ले लेना है। आप एक काम करना कि आपके जो प्रोफे आपके डिपार्टमेंट में जो भी प्रोफेसर होंगे, ठीक है ना। देखिए अब क्या है, बच्चों का बहुत बच्चों का क्वेश्चन रहता है स्टूडेंट का, यहाँ पर स्टूडेंट का क्वेश्चन रहता है कि सर हमारी यूनिवर्सिटी अलग है और वो यूनिवर्सिटी अलग है तो एग्ज़ाम पेपर सेम कैसे होंगे, ठीक है ना। तो हम आपके लिए इसका एक तोड़ जवाब देते हैं। आप अपने डिपार्टमेंट में जाइए और वहाँ से जो एचओडी या आपका जो मैथमेटिक्स डिपार्टमेंट का जो भी होगा उन प्रोफेसर से कहिए सर मेरे को पिछले साल के क्वेश्चन पेपर चाहिए हैं, तो वो आपको दे देंगे। आप वहाँ से फ़ोटो कॉपी किसी भी साइबर कैफ़े से करके आप वहाँ से उनको रिटर्न कर दीजिए, ठीक है ना। या फिर आप अपने सीनियर स्टूडेंट से कांटेक्ट करके उन पेपर को ले सकते हैं और उन पेपर में से देखिए कि फर्स्ट यूनिट में से कौन सा पेपर कौन सा क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहा है और सेकंड में से कौन सा रिपीट हो रहा है, तो आपको आसानी से इसमें दिख जाएंगे, ठीक है ना। अब हमने फोर्थ क्वेश्चन फोर्थ पॉइंट रखा है कि अनावश्यक समय व्यर्थ न कीजिए, क्योंकि आपके पास तीस से पैंतीस दिन बचे हैं ज़्यादा से ज़्यादा, तो आप अपना समय ज़्यादा से ज़्यादा व्यर्थ ना करें, आप अपना पढ़ाई पर ही समय जितना हो सके ध्यान रखें, ठीक है ना। अब हमारा लास्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। देखिए, मैंने जैसे कि मैंने एमएससी की है तो मुझे एक्सपीरियंस है और अभी जस्ट हाल में अभी ख़त्म हुई है। कोई भी पेपर हो, कोई भी, ओनली मैं एमएससी की बात नहीं कर रहा हूँ, सभी की बात कर रहा हूँ। देखिए, सबसे पहले महत्वपूर्ण पढ़ लेते हैं उस पॉइंट को, क्या पॉइंट लिखा हुआ है। प्रश्नों को हल करते समय, लिखते समय, पढ़ते समय विशेष ध्यान दें, तभी एग्जाम हॉल में पूरा पेपर व्यवस्थित कर पाओगे। ये बात अपना सुनिश्चित रख लें और कान खोलकर इस बात को अपने दिमाग में बैठा लें। देखिए, हम आपको बताते हैं, इसके पूरा विस्तार से बताते हैं। जैसे कि आपका एग्जामिनेशन, आप एक पेपर लेते हैं ऑपरेशन सर्च, वन मिनट, ओपी लेते हैं। अगर जिस भी स्टूडेंट ने ओपी पढ़ा होगा तो एक क्वेश्चन, जो इसका एक क्वेश्चन रहता है लगभग 30 से 40 मिनट का रहता है, अगर उसको सॉल्व करते हो। उस सॉल्व करने पर वो भी श्योर नहीं रहता है कि आपका ये क्वेश्चन सही है या गलत है, ठीक है ना। तो आपको इतना प्रैक्टिस पहले से करना है कि आप एग्जाम हॉल में क्वेश्चन देखते ही सॉल्यूशन में लग जाओ बिना सोचे हुए, और आपको लास्ट में श्योर भी हो कि हमारा ये क्वेश्चन का आंसर सही हो, ठीक है ना। तभी आप अच्छे मार्क्स अचीव कर पाओगे। क्योंकि क्या है कि अगर आपको देखिए, ऐसा तो नहीं है कि अगर एक क्वेश्चन आपको नहीं आ रहा है तो उसी क्वेश्चन में आप अटके रहो और बाकी के क्वेश्चन आपको तो टाइम दिया जाएगा तीन घंटे का। अब तीन घंटे आप या तो उसी क्वेश्चन पेपर पर अटके रहो या अन्य क्वेश्चन को छोड़ आओ, ये आपकी मर्जी है। आपको वहाँ पर जो टीचर की ड्यूटी लगी है वो तो आपको टोकने वाला नहीं है कि आप इसी क्वेश्चन पे क्यों अटके हो, ठीक है ना। बात समझ में आ रही है, इसी क्वेश्चन पर क्यों अटके हो। तो इसलिए सुनिश्चित कीजिए, सबसे पहला महत्वपूर्ण पॉइंट है कि आप जो क्वेश्चन पेपर अगर आप उठाते हो एग्जाम हॉल में, तो सबसे पहले सुनिश्चित कीजिए जो क्वेश्चन आपको अच्छे तरीके से व्यवस्थित तरीके से आ रहे हैं उनको आप सबसे पहले सॉल्व कीजिए, जो अच्छे तरीके से आ रहे हैं, ठीक है ना। क्योंकि जो फर्स्ट इंप्रेशन होता है वही लास्ट इंप्रेशन होता है। अगर आप एग्जामिनर या जो आपकी कॉपी चेक करने वाला टीचर होगा, अगर आप उस पर इंप्रेशन जमाते हो राइटिंग का, क्वेश्चन सही का, तो आपका जो गलत आंसर भी है वो भी सही होने वाला है। इसका काफ़ी प्रॉफिट मिलता है आपको, ठीक है ना। तो हम आपको ज़्यादा इतना विस्तार से नहीं बता सकते जितना मैंने I hope कि आपको इतना समझ में आ गया होगा। अपना समय फार फालतू समय एग्ज़ाम हॉल में व्यर्थ नहीं करें। तीन घंटे मिला है, इसलिए आप पहले ही घर पर एक काम कीजिए, पेपर मिला है, घर पे बैठिए आराम से, आपको चौबीस घंटे मिलते हैं पूरे घर में। तो आप ये काम कीजिए, कोई भी तीन घंटे ले लीजिए, दिन के ले लीजिए, शाम के ले लीजिए, सुबह के ले लीजिए, सात बजे से दस बजे बैठ जाइए और एक कागज़ पेपर शीट लीजिए, उसमें से हल कीजिए कि आप तीन घंटे में कितनी क्वेश्चन हल कर पाते हो। फिर आज बाद में उनको चेक कीजिए आपने कितने क्वेश्चन सही किए हैं, कितने क्वेश्चन गलत किए हैं, कितने आप मार्क्स उसमें प्राप्त कर पा रहे हो, ठीक है ना। तो आपको ये बात समझ में आई आ गई होगी अच्छी तरीके से। तो ये था हमारे कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट जो हमने आपको अपने तरीके से अपने एक्सपीरियंस के तौर पर आपको प्रोवाइड किए हैं, क्योंकि बहुत से लोग पूछ रहे हैं, क्योंकि हमारा देखिए बहुत लोग स्टूडेंट की डिमांड है, एक महीना बचा हुआ है, बेचारे घबराए हुए हैं। क्या रहता है, जब भी मैं भी फर्स्ट सेमेस्टर में आया था तो क्या है, सब में घबराहट होती है, क्या है पेपर देने में, क्या है पोस्ट ग्रेजुएशन में आप आए हो, पेपर इनकी ना कोचिंग रहती है ना कोई आपको शॉर्ट सीरीज मिलती है, ठीक है ना। तो हमने भी इसके notes तैयार किए हैं, जिसको लेना हो वो आप हमसे पर्सनली कांटेक्ट कर सकता है, हम आपको notes प्रोवाइड करा देंगे। इसकी ज़्यादा को देखिए मेहनत लगती है किसी भी चीज़ करने में। अगर आप कोचिंग पढ़ते हो, संस्थान में जाते हो तो आपको पाँच से दस हज़ार रुपये लेते हैं। यहाँ पर हम आपको notes ओनली वन फोर्टी नाइन में प्रोवाइड करा रहे हैं, तो ज़्यादा कोई इसका कॉस्ट प्राइस नहीं है, ठीक है ना। तो इसको लेने और संकोच करने में हिचकिए मत, जब आपको पढ़ना है तो लेना तो पड़ेगा ही, ठीक है ना। तो इसके बाद अब ज़्यादा नहीं कहूँगा मैं, तो आपको इतना समझ में आ गया होगा। तो फिर मिलते हैं ऐसे ही और इंटरेस्टिंग वीडियो में जो आपको ज़्यादा से ज़्यादा मोटिवेट कर सके examtime में। और जो भी स्पेशल फंक्शन वाले स्टूडेंट हैं, मैं जल्दी से कोशिश करूंगा उसका notes रेडी करने के लिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कोई नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप हमारा सपोर्ट बनाए रखें और हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा और नए स्टूडेंट के साथ शेयर करें, जिससे उनको भी हेल्प हो सके और हमें भी मोटिवेट मिल सके नई से नई वीडियो बनाने का, ठीक है। तो हमारे चैनल को अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और जिनको notes चाहिए तो वो हमसे पर्सनली कांटेक्ट कीजिए। धन्यवाद।